दोस्तों हम इस वीडियो में गुरुत्वा कर्षन यनि की ग्रैविटेशन के बारे में पढ़ेंगी। गुरुत्वा कर्षन का सिधान्त सर आईजाक न्यूटन ने दिया था। न्यूटन के बारे में कहा जाता हैं कि वो एक बार किसी एपल के व्रक्ष के निचे बैठे थे। वहाँ पर उनके उपर एक एपल का फल गिरता है। फल के गिरने से वो सोचने लगते हैं कि यह फल निचे क्यों आएं। और जब भी हम किसी वस्तुक उपर की तरफ हैं के तो वो निचे क्यों आती हैं। तो फिर उन्होंने अपना एक नया सिधान्त दिया। जिसको आज हम गुरुत्वा कर्शन का सार्वत्रिक नियम यनि कि दो यूनिवर्सल लौ ऑप ग्रैविटेशन के नाम से जानते हैं। ये सिधान्त इन सभी घटना को सही तरीके से इस पास ठिक्रत करता है। दोस्तों आज जो आप टीवी देख रहे हैं अगर ये नियम नहीं होता तो आप नहीं देख पाते हैं। ऐसे ही कई रोचक चीजें इस सिधान्त के आने से संभव हुई हैं। तो हम उनके सिधान्त को समझते हैं। तो दोस्तों गुरुत्वा कर्शन के नियम के अनुशार इस ब्रमान में स्थित कोई भी दो दर्यमान हमेशा एक दूसरे को एक बल के द्वारा आकर्शित करते हैं। इस बल का परिमान उन दोनों दर्यमानों के गुणनदपल के समानुपाती होता हैं। और उनके बीच की दूरी के वर्ग के विद्कर्मानुपाती होता है। जैसे अगर हम M1 और M2 दर्यमान के दो गोले लें और उनको R दूरी पर रखा जाएं। तो उनके मद्य लगने वाला आकर्शन बल का परिमान G into M1 into M2 upon R square के बराबर होगा। और उन दोनों गोलों पर बल की दिशा एकदम विपरित होती है। दोस्तों जब आप किसी वस्तु को उपर की तरफ हैकते हैं तो वह निचे क्यों आती है। क्योंकि वस्तु और प्रत्वी की मद्य आकर्शन बलकता है और उस आकर्शन बलके कारण वस्तु निचे की जरव आती है। अब आपका सवाल होगा कि प्रत्वी उपर क्यों नहीं जाती क्योंकि प्रत्वी का द्रियुमान बहुत ज्यादा भुत है उस वस्तू के मुकाबले तो हमको प्रत्वी की गती दिखा है नहीं देती हैं तो दोस्तों अब हम यह निकालना चाते हैं कि कोई वस्तु प्रत्वी की सत्व पर कितने तुवरण से गिर्ती हैं इसके लिए हम क्या करते हैं माना कि एक small m द्रियमान की वस्तु प्रत्वी तल से h उन साइपर हैं तो प्रत्वी और उस वस्तु के मति आकर्शनबल कितना capital G एक constant है एक अच्चर है जिसका मान 6.67 into 10 to the power minus 11 होता है capital M प्रत्वी का द्रियमान है capital R प्रत्वी की त्रिजिया है अब अगर वस्तु की उन्चाई कुछ km है तो हम R plus H को R के बराबर मान सकते हैं क्योंकि R का मान 6300 km होता है तो F का मान हो जाएगा capital G into capital M into small m upon R square अब वस्तु का त्वरन क्या होगा उस पर लगने वाल बल अपन उसका द्रियमान तो यहां से हमें उसका त्वरन मिल जाएगा जिसको हम small d से denote करते हैं और small d का मान हो जाएगा capital G into capital M upon R square और इसकी value लगब 9.8 meter per second इसको आती है कई बार प्रस्णों में हम d को 10 के बराबर भी लेते हैं दोस्तों चंद्रमा हमारी प्रत्वी के चारों और तकर क्यों लगाता है क्योंकि चंद्रमा और प्रत्वी के मत्य आकर्शन बल लगता है और ये आकर्शन बल चंद्रमा को अभी केंद्रिय बल प्रधान करता है और इसी कारण चंद्रमा प्रत्वी के चारों और तकर लगाता है इसी कारण जितने भी ग्रह हैं वो सूरी के चारों और तकर लगाते हैं यहां पर जो अभीकेंद्रिय बल होता है वो थूरिय और ग्रफों के मत्य गुरुत्वा कर्शन बल के कारण मिलता है दोस्तों अब हम ग्राविटेशन के अधिन होने वाली गत्यों को न्यूटन के समीकरणों के मातिम से समझना चाहते हैं अगर वस्तु की ओंचाई प्रत्वी तल से कुछ किलोमेटर है तो हम गुरुत्वी त्वरण को नियत मान सकते हैं और इस कारण न्यूटन के समीकरण निमन प्रकार होंगे दोस्तों नियूटन के समीकरण लगाते समय हमें निमन बातों का अब से ध्यान रखना चाहिए जिन रार्षियों की दिशा उपर की तरफ हैं उनको हम धनात्मक लेंगे और जिनकी दिशा निच्चे की तरफ हैं उनको हम रिनात्मक लेंगे और चुकि जिनकी दिशा हमेशा निच्चे की तरफ होती हैं इसलिए हम जिनको हमेशा नेगेटिव लेंगे दूसरा टाइम की वैल्यू हमेशा पॉजिटिव यानि की धनात्मक होनी चाहिए दोस्तों एक उदारन के माधियम से इसको थोड़ा और समझते हैं माना की कोई वस्तों उपर की तरफ हैंकी जा रही हैं तो उसका प्रारम्रिक वैग पॉजिटिव होगा यानि की धनात्मक होगा उसका तुवरन रिनात्मक होगा और अंतिम वेग और उंचाई प्रस्न की अनुसार लेंगे इस प्रस्तिति में उंचाई की वैल्यू भी हमेशा पॉजिटिव ही होगी और उंचाई की एक वैल्यू के लिए टाइम की दो वैल्यू होगी दोस्तों अब हम एक एंसी वस्तु की गति का ग्राफ बनाते हैं जिसको कुछ उंचाई से छोड़ा जाता हैं दोस्तों चूंकि हम पैसा ही जानते हैं कि निच्चे की दिशा को हम रिनात्मक लेते हैं तो तीनों ग्राफ जो की त्वरण समय ग्राफ वेक समय ग्राफ और विस्तापन समय ग्राफ चत्तूर्थ चत्तूर्थांस में बनेंगे यनि कि फौर्थ क्वाड्रेंड में बनेंगे तो पहला ग्राफ त्वरण समय ग्राफ कुछ इस प्रकार से आएगा एक समय अक्स के साथ समानतर सरल रहका क्योंकि त्वरन कमान नियत है और इसी प्रकार वेक समय ग्राफी एक सरल रहका आएगी जिसकी ढाल माइनेस 9.8 मिटर पर सेकेंड इसको होगी और यह रहका मूल बिंदु से स्टार्ट होगी तीसरा ग्राफ विस्तापन और समय के साथ स्टोंकि हम जहां से वस्तु को छोड रहे हैं उसको मूल बिंदु मान रहे हैं तो प्रारेंबिक टाइम में वस्तु का विस्तापन 0 होगा और वस्तु जैसे जैसे निच्चे की तरह आएगी उसका विस्तापन जिड़नात्म कोते आएगा और यहां पर उसका तुरण नियत हैं तो इसका ग्राफ निच्चे की दिशा में खुला हुआ एक परवले मिलेगा दोस्तों अब हम द्रव्यमान और भार में अंतर समझते हैं द्रव्यमान मतलब मास को हम किसी वस्तु के घनतों और आयतन से संभजित करते हैं जबकि किसी वस्तु का बार उस पर प्रत्वी के कारण लगने वाला गुरुत्वा कर्शन बल होता है दोस्तों मास को हम कमानीदार तुला से मापते हैं जबकि भार यानिकि वेट को हम स्प्रिंग तुला से मापते हैं दोस्तों किसी वस्तु का द्रेवमान निश्चित होता है जबकि भाग अलग-अलग जगव पर अलग-अलग हो सकता है जैसे प्रत्वी पर किसी वस्तु का भार अलग होगा और संद्रमा पर अलग हाँ तो दोस्तों हमने गुरुत्वा कर्शन के स्टैप्टर को पढ़ लिया है अब एक क्योशन करते हैं अगर किसी वस्तु को उपर की तरब 40 मीटर पर 30 सेकेंड के वेग से फैका जाता है तो किस समय वस्तु का वेग माइनस 30 मीटर पर सेकेंड होगा इसको करने के लिए हम न्यूटन का पहला समीकन लगाएंगे वी इक्वल टू यू प्लस जी टी यहाँ पर वी यू और दीगे मान रखतेंगे और टी की वेली सांस सेकेंड मिल जाएगे सेकेंड किसन अगर वस्तु का दुर्वयमान एम किलोग्राम है तो प्रत्वी और चंद्रमा पर भार बताओ जबकि आपको ये देर रखा है कि चंद्रमा पर चंद्रमा के कारण उत्पन गुरुत्वय तुर्ण का मान प्रत्वी के मुकाबले एक बड़ा अच्छ गुना होता है दोस्तों चूंकि हमी जानते हैं कि किसी वस्तु का भार गुरुत्वित वरण इंटु दुर्यमान होता हैं तो प्रत्री पर उसका भार हो जाएगा M इंटु जी और चंद्रमा पर हो जाएगा M इंटु जी बाई 6 दोस्तों अब मैं आपको कुछ क्योशन दे रहा हूं जिनको हल करने का प्रयाज करो इन सभी क्योशनों के हल वरणन में दे रखे हैं अंत में दोस्तों मैं आप सभी को धन्यवाद कहना चाहता हूं क्योंकि आपके ही प्रेम के कारण हम नित न्यूतन वीडियो बनाने के लिए अग्रसर रहते हैं